Hello everyone, welcome back again. So जैसा कि मैंने प्रो टिप्स वाली वीडियो में आपको बताया था कि हम टॉपिक्स को शॉर्ट नोट से रिवाइज करेंगे, तो उसी के अकॉर्डिंग मैं आपके लिए अगला टॉपिक लेके आया हूं, that is ART in vitro fertilization, in vivo fertilization, 4 marks in 30 seconds. तो हमें वो वीडियो देखनी है। These videos are only for revisions. आप कोई भी रिक्वेस्ट है किसी भी ऐसी यूट्यूब की वीडियो को फॉलो मत करना जहां आपको ये सिखाया जाए तुक्के कैसे मारे, उसमें फंस जाओगे, जो आता होगा वो भी मार्क्स गवा दोगे, ठीक है। तो ध्यान से हम टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं इन विट्रो फर्टिलाइजेशन का। <clears throat> तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, इसमें स्पर्म्स लिए जाते हैं, <clears throat> ओवम लिए जाते हैं और बॉडी के बाहर फर्टिलाइज किया जाता है। जब भी फर्टिलाइजेशन बॉडी के बाहर हो, that is in vitro fertilization. फिर जाइगोट बनाया जाता है, जाइगोट डिवाइड करना शुरू करता है, फिर उसे एम्ब्रियो ट्रांसफर बोलते हैं उस टेक्निक को। उस जाइगोट की स्टेज को ट्रांसफर करते हैं इन फीमेल बॉडी स्टेज को देख के। अगर 8 सेल स्टेज से पहले को ट्रांसफर करोगे तो करोगे फेलोपियन ट्यूब में, तो उसके लिए वर्ड यूज करते हैं जिफ्ट, जाइगोट इंट्रा फेलोपियन ट्रांसफर। और 8 सेल स्टेज के बाद ट्रांसफर करोगे तो करोगे यूट्रस में, तो उसके लिए वर्ड यूज करते हैं इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर। देख लेते हैं हम फटाफट से। One word is ZIFT, another one is IUT. इसके बाद हमें पढ़ना है gamete intrafallopian transfer, that is GIFT. अगर सेकेंडरी oocyte को ट्रांसफर किया जाए फेलोपियन ट्यूब में किसी और फीमेल से किसी और फीमेल में, दैट इज गिफ्ट। गिफ्ट के बाद ICSI, इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। ICSI <clears throat> में एक सिंगल स्पर्म सेलेक्ट किया जाता है और उसे इंजेक्ट किया जाता है इन दी सेकेंडरी oocyte या ओवम, बेसिकली सेकेंडरी oocyte में इंजेक्ट कर दिया जाता है, दैट इज ICSI। ICSI और test tube baby means in vitro fertilization. IVF में मेन डिफरेंस ये होता है, ICSI में only one sperm is selected. इसके बाद आता है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। आर्टिफिशियली अगर स्पर्म को, सीमेन को फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में इंसेमिनेट कर दे, दैट इज आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। अगर हम उसे फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में पर्टिकुलरली यूट्रस में इंसेमिनेट कर रहे हैं तो नया वर्ड आ जाएगा, दैट इज IUI, intrauterine insemination. Okay, तो थैंक यू फॉर दिस। आपको ये टॉपिक एक बार गो थ्रू करना है, बहुत अच्छे चांसेस हैं कि 4 नंबर का एक क्वेश्चन डायरेक्ट आपको यहां से मिल जाएगा। Okay, all the very best for your NEET exam. Thank you everyone, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोबारा से।